हेलो एवरीवन, आज डेट है ट्वेंटी ऑफ अक्टूबर 2022 और the Hindu news analysis में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम the Hindu की इंपॉर्टेंट news को एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से डिस्कस करेंगे। नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में Telegram channel volcano IAS academy का लिंक दिया हुआ है, आप Telegram channel volcano IAS academy के साथ में जुड़ सकते हैं। वहाँ पर हर exam means UPSC, state PCS and other exams के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन आप सभी के साथ में शेयर की जाती है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करेंगे एक ज्योग्राफिकल मैप क्वेश्चन के साथ में, और आज आपका क्वेश्चन ये है कि सतलुज रिवर को आपको मैप में व्यू करना है, फिर इससे रिलेटेड हर इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को एंड इन्फॉर्मेशन को कमेंट बॉक्स में टाइप करना है। कल हमने आपसे क्वेश्चन पूछा था मरे डार्लिंग रिवर्स को लेकर के, तो मरे डार्लिंग रिवर्स को अगर हम मैप में व्यू करें, ऑस्ट्रेलिया कॉन्टिनेंट के साउथ ईस्टर्न पार्ट पर फ्लो करती है मरे डार्लिंग रिवर, जिसमें मेन रिवर जो है वो मरे रिवर है। ये ऑस्ट्रेलिया की लॉन्गेस्ट रिवर के रूप में फ्लो करती है और इसकी राइट बैंक ट्रिब्यूटरी के रूप में फ्लो करती है डार्लिंग रिवर। ये दोनों रिवर जो है वो मिल करके यहाँ पर मरे डार्लिंग बेसिन का फॉर्मेशन करती हैं, जो ऑस्ट्रेलिया कॉन्टिनेंट में अगर हम एग्रीकल्चर पर्सपेक्टिव से देखें तो काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं। तो जो भी इम्पोर्टेंट हमारे कॉन्टिनेंट हैं, उन कॉन्टिनेंट में कौन-कौन से इम्पोर्टेंट रिवर्स हैं, कौन-कौन से इम्पोर्टेंट माउंटेनियस रेंजेस हैं, इन सभी के नेम जो हैं आपको पता होना चाहिए। बहुत सारे एग्जाम में इस तरीके के क्वेश्चन जो हैं वो मैच द फॉलोइंग में क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। ओके, the Hindu को अगर हम डिस्कस करें तो फर्स्ट इंपॉर्टेंट news है the Hindu के फ्रंट पेज पर, और यहाँ पर इंडिया और यूएस ने जॉइंटली एक प्रोसीजर, एक रेजोल्यूशन पास करवाने की कोशिश की यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में, और 1267 जो लिस्ट है टेरर, टेरर एंटिटीज़ की, उसमें टू इम्पोर्टेंट जो टेररिस्ट हैं उनको यहाँ पर एंट्री करवाने की इंडिया और यूएस जो है वो मिलकर के यहाँ पर कोशिश कर रहे थे, लेकिन चाइना ने फिर से अपने इस पॉलिसी को फॉलो किया है और इन्होंने ये जो रिजोल्यूशन पास करवाने की कोशिश की जा रही थी इसको ब्लॉक किया है। ओके, अब ये जो टेररिस्ट हैं इनके नेम यहाँ पर बताए हुए हैं कि, अ, हाफिज सईद जो लश्कर ए तैयबा के फाउंडर हैं, उनके जो बेटे हैं तलहा सईद और शाहिद महमूद जो हैं वो एल ई टी, अ, फलाह फर्स्ट इंसानियत फाउंडेशन के डेप्यूटी चीफ के रूप में काम करते हैं, और उनको यहाँ पर एक तरीके से, अ, जो ब्लॉक करवाने की या उनको ये जो लिस्ट है इसमें एंटर करवाने की कोशिश की जा रही थी, लेकिन चाइना ने ब्लॉक पॉलिसी को फॉलो किया है। देखो चाइना को लेकर के, चाइना अगर हम लास्ट फोर मंथ्स में देखें तो इस तरीके का प्रोसीजर चाइना ने रेगुलर फॉलो किया है। चाइना के को लेकर के जब इसको क्वेश्चन किया गया तो चाइना ने बोला कि हम इस तरीके की जो, अ, इशू है हम चाहते हैं कि इसको लेकर के एक बेसिक इन्फॉर्मेशन हम गैदरिंग करें और तब जाकर के इस तरीके की जो ब्लॉकिंग पॉलिसी है उसके ऊपर हम सपोर्ट करें।
ओके, ये जो आर्टिकल है और इसमें क्या प्रोसीजर है इसके बारे में कंप्लीट आज का जो टेक्स्ट पेज है उस पर दिया हुआ है, वहाँ पर हम डिस्कस करेंगे कि क्या बेसिक बैकग्राउंड आज तक रहा है और किस तरीके से चाइना ने अपनी इस पॉलिसी को रेगुलेट किया है और इंडिया ने कब से अपना ये प्रोसीजर स्टार्ट किया है कि जो टेररिस्ट, टेररिस्ट हैं उनको इस तरीके से ब्लॉकिंग करवाया जाए और जो प्रोसीजर है उसको रेगुलेट करवाया जाए। तो यहाँ पर अगर हम डिस्कस करें तो इनके ऊपर ये आरोप है, ये जो टेर, दो टेररिस्ट जिनको यहाँ पर ब्लॉकिंग करवाने का प्रोसीजर अप्लाई किया गया था, रेजोल्यूशन पास करवाने की कोशिश की गई थी, तो उनके ऊपर ये एलिगेशन है कि 26/11 मतलब 26/11 जो अटैक हुए थे 2008 में मुंबई में, उस टाइम एक तरीके से फंड्स को इकट्ठा करना, रिक्रूटमेंट करने में इनका काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट रोल था उन सभी टेररिस्ट को। तो यहाँ पर चाइना ने अपना आंसर तो दे दिया है कि हम जो है इसको लेकर के स्टडी करना चाहते हैं, तब जा कर के हम इस, इस प्रोसीजर को फॉलो करेंगे। दूसरा यहाँ पर यह भी बोला जा रहा है कि अभी फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स की जो प्लेनरी की जो मीटिंग है वो स्टार्ट होने वाली है और इसमें प्रेजेंट टाइम में आप सभी को पता है कि पाकिस्तान जो है वो ग्रे लिस्ट में बना हुआ है। ओके, तो अगर ये प्रोसीजर स्टार्ट हो जाता, ये रिजोल्यूशन पास हो जाता ब्लॉकिंग लेवल का, तो पाकिस्तान के ऊपर तो ये एलिगेशन लग जाते कि पाकिस्तान में तो अभी भी टेररिज्म को प्रमोट किया जा रहा है। ओके, तो जो ग्रे लिस्ट से बाहर आने की एक संभावना दिख रही है पाकिस्तान को लेकर के, वो दोबारा से क्या हो जाता, उसके ऊपर ब्लॉक लग जाता। तो इसी को सपोर्ट करने के लिए हो सकता है कि चाइना ने यहाँ पर जो टेरर फाइनेंसिंग को एक तरीके से वहाँ पर जो भी इम्पोर्टेंट ऑर्गेनाइजेशन फ्लोरिश हो रहे हैं उन सभी स्ट्रेटजीज को रेगुलेट करने के लिए, काउंटर करने के लिए चाइना ने इस पॉलिसी को फॉलो किया हो या इस प्रोसीजर को फॉलो किया हो। नेक्स्ट वीक जो है वो India United Nation Security Council के जो काउंटर टेररिज्म कमेटी है उसके मेंबर्स को लेकर के एक मीटिंग जो है वो होस्ट करेगा, जिसमें चाइना के चाइनाज यूएन एम्बेसडर जो हैं वो भी इसमें शामिल होंगे। मुंबई में एक तरीके से ये प्रोसीजर होगा और इसमें इस प्रोसीजर में जो 26/11 मुंबई में 2008 में जो अटैक हुआ था उसको लेकर के एक मेमोरियल जो हमारी गवर्नमेंट ने बनाने की कोशिश की है वहाँ पर भी लेकर के जाएगा इन लेकर के जाया जाएगा इन सारे मेंबर्स को, ताकि जो भी प्रोसीजर है हमारा यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में इस तरीके के टेररिस्ट को ब्लॉक करवाने का, उस प्रोसीजर के बारे में बताया जाए कि उन्होंने किन पॉइंट्स के ऊपर किस तरीके से इंडिया को एक तरीके से टारगेट करने की कोशिश की थी और उसकी वजह से क्या-क्या इशू क्रिएट हुए थे। तब हो सकता है कि इस तरीके के रेजोल्यूशन को सभी कंट्रीज जो हैं वो सपोर्ट करें और इस तरीके के जो टेररिज्म ऑर्गेनाइजेशन है, जो टेररिस्ट है, उनको ब्लॉक करवाया जा सके। ओके, तो इंडिया जो है वो अपनी तरफ से अपने स्ट्रेटजी को फॉलो कर रहा है और अभी हम डिस्कस करेंगे कि और इंडिया ने कौन-कौन से स्ट्रेटजी को अब तक फॉलो किया है।
नेक्स्ट यहाँ पर जो आर्टिकल है, देखो यहाँ पर बताया गया है कि दिल्ली में अगर दीपावली के टाइम में कोई पर्सन फायर क्रैकर्स को बस्ट करता है या फिर खरीदता है तो उसके ऊपर दो सौ रुपये का फाइन लगेगा और छः महीने की जेल भी हो सकती है। दूसरा यहाँ पर वहाँ के जो एनवायरनमेंट मिनिस्टर हैं उन्होंने बोला है कि अगर कोई पर्सन जो सप्लायर का रोल प्ले करता है तो पाँच हज़ार रुपये जो है उनके ऊपर फाइन लगेगा और तीन साल तक की storage, production and sale of crackers को लेकर के तीन साल की इम्प्रिजमेंट देखने को मिल सकती है। अभी देखो, अभी प्रेजेंट टाइम में भी एनजीटी ने अपना एक इम्पोर्टेंट स्टेटमेंट दिया कि उन सिटीज़ में या फिर जो भी इम्पोर्टेंट टाउन्स हैं जहाँ पर पोल्यूशन लेवल थोड़ा कम है तो वहाँ पर ग्रीन फायर क्रैकर्स जो हैं उनको अलाउ किया जा सकता है। ओके, तो यहाँ पर भी बोला गया है कि ना सिर्फ जो हमारे ट्रेडिशनल क्रैकर्स हैं उनको लेकर के, जो ग्रीन क्रैकर्स हैं उनको भी यहाँ पर तो बैन कर दिया गया है दिल्ली में फर्स्ट ऑफ जनवरी 2023 तक, क्योंकि विंटर टाइम में अगर हम डिस्कस करें तो एयर पोल्यूशन जो है वो काफ़ी ज़्यादा हाई लेवल का देखने को मिलता है दिल्ली जो हमारी नेशनल कैपिटल है वहाँ पर। तो यहाँ पर फायर क्रैकर्स एक इम्पोर्टेंट टर्म आई है, इसके बारे में हम डिस्कस कर लेते हैं। देखो जो हमारे ट्रेडिशनल जो क्रैकर्स होते हैं और जो फायर ट्रेडिशनल जो क्रैकर्स हैं, ट्रेडिशनल फायर क्रैकर्स और जो ग्रीन क्रैकर्स हैं, इनमें अगर हम बात करें तो दोनों में कंपैरिजन करें तो देखो भाई दोनों से ही पोल्यूशन होता है, लेकिन जो ग्रीन क्रैकर्स हैं इनसे कंपैरिजन अगर हम करें दोनों में तो थर्टी परसेंट तक कम पोल्यूशन देखने को मिलता है, लेकिन अगर पोल्यूशन की बात की जाए तो दोनों से ही पोल्यूशन जो है वो एमिट होता है। दूसरा अगर हम बात करें तो साउंड की, क्योंकि जो ट्रेडिशनल फायर क्रैकर्स हैं उनसे साउंड जो है वो काफ़ी ज़्यादा क्रिएट होता है, ग्रीन फायर क्रैकर्स से थोड़ा जो साउंड है वो काफ़ी कम क्रिएट होता है। तो ये कुछ ऐसे बेसिक चीज़ें हैं, लेकिन दोनों से ही एमिशन जो है वो देखने को मिलता है, इसीलिए जो हमारा नेशनल कैपिटल है वहाँ पर इनको बैन किया गया है। नेक्स्ट यहाँ पर आप सभी को पता है कि जो कांग्रेस पार्टी है वहाँ पर काफ़ी लंबे टाइम से कोशिश की जा रही थी कि वहाँ का जो हेड है वो नॉन गांधी फैमिली से बिलोंग हो और उनको यहाँ पर हेड बनाया जाए। इसको लेकर के इलेक्शन का प्रोसीजर चल रहा था। टू कैंडिडेट जो है वो यहाँ पर आते हैं सामने, शशि थरूर और मल्लिकार्जुन खड़गे। और मल्लिकार्जुन खड़गे जो है वो यहाँ पर सेवन थाउजेंड एट हंड्रेड वोट के साथ में उन्होंने यहाँ पर जीत हासिल की है। और ये बोला गया है कि लास्ट ट्वेंटी फोर ईयर्स में अगर हम डिस्कस करें तो फर्स्ट टाइम में देखने को मिलेगा कि कोई नॉन गांधी लीडर जो है वो यहाँ पर कांग्रेस पार्टी का हेड होगा। कुछ अलग आ, अलग इम्पोर्टेंट फैक्ट भी हैं, जैसे कि कांग्रेस पार्टी जो है उसके फॉर्मेशन को लगभग one seventy seven, one thirty seven year complete हो गए हैं। तो वन थर्टी सेवन ईयर ओल्ड की जो हिस्ट्री है कांग्रेस पार्टी की, पार्टी की, इसमें छठवीं बार ऐसा देखने को मिला है कि टॉप पोस्ट के लिए, मतलब हेड की पोस्ट के लिए यहाँ पर जो है इलेक्शन हुए हैं। मतलब आप देखो कि कितनी पुरानी पार्टी है, लेकिन जो प्रोसीजर है वो अलग तरीके से यहाँ पर फॉलो किया जा रहा था। ओके, और मिस्टर खड़गे जो हैं वो फर्स्ट नॉन गांधी लीडर होंगे लास्ट 24 इयर्स में, जो पार्टी की जो टॉप पोस्ट है उसके ऊपर वो रहेंगे। और ट्वेंटी सिक्स्थ जो अक्टूबर है उसमें वो चार्ज लेंगे अपना। तो ये कुछ बेसिक बातें हैं जिनके बारे में हमें एक बेसिक बातें पता होनी चाहिए। ये जो फैक्ट है ना कि लास्ट थर्टी सेवन ईयर्स में और ये लास्ट ट्वेंटी फोर ईयर्स में, ये फैक्ट हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। एक बात पता होनी चाहिए कि किस तरीके से जो पार्टी है उसमें डेमोक्रेसी को फॉलो किया जा रहा है या नहीं किया जा रहा है। अभी प्रेजेंट टाइम में इलेक्शन कमीशन ने इसको लेकर के बात भी की थी कि देखो जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं उनमें भी इंटरनल लेवल पर क्या होना चाहिए, जो भी डेमोक्रेसी है उसको फॉलो किया जाना चाहिए, क्योंकि इसका बेसिक रीजन ये है कि ये पॉलिटिकल पार्टी जो है वही तो इलेक्शन के थ्रू जो है अपने कैंडिडेट्स को जितवा करके एक तरीके से हमारी कंट्री में डेमोक्रेसी को रेगुलेट करने का काम करती हैं। तो अगर पार्टीज़ में ही इंटरनल लेवल पर डेमोक्रेसी को फॉलो नहीं किया जाएगा तो एक तरीके से जो मेन ऑब्जेक्टिव है उसको अचीव नहीं किया जा सकता है। ओके, तो कोशिश यही होनी चाहिए कि जो पार्टीज़ हैं उनमें प्रोसीजर जो है वो ट्रांसपेरेंसी के साथ में, अकाउंटेबिलिटी के साथ में रेगुलेट किया जा सके, ताकि जो पीपल हैं उनमें एक तरीके से बिलीव क्रिएट हो कि हाँ पार्टी अपने लेवल पर, अपने इंटरनल लेवल पर जो भी इश्यूज हैं उनको सॉल्व कर रही है और एक प्रोसीजर के तहत एक डेमोक्रेटिक जो वैल्यूज़ हैं उन सभी को इवेल्युएट करने में, उनको इम्प्लीमेंट करने में अपना इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर रही है। तो जाकर के कंट्री में अच्छे से जो भी हमारी वैल्यूज़ हैं उनको एस्टेब्लिश करने में रोल प्ले करेगी। नेक्स्ट नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है एडिटोरियल पेज पर और यहाँ पर बताया हुआ है, यहाँ देखिए, देखो इस आर्टिकल में बताया है सबसे पहले जो प्रेजेंट टाइम में जो इशू चल रहे हैं उसके बारे में यहाँ पर डिस्कस किया गया है कि कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक जो है उसकी वजह से पूरे वर्ल्ड लेवल पर अगर हम देखें तो काफ़ी शैटर्ड लेवल की लाइफ जो है वो देखने को मिली थी। उसके बाद में प्रेजेंट टाइम में जो वॉर जैसी सिचुएशन, वॉर जो बना हुआ है रशिया और यूक्रेन के बीच में, उसकी वजह से भी काफ़ी ज़्यादा जो इशू है वो देखने को मिल रहे हैं। तो यहाँ पर बताया गया है कि लास्ट थर्टी ईयर्स में अगर हम कंपैरिजन करें and for the first time since it began over thirty years ago the United Nation Development Programme Human Development Report has warned that global human development measures have declined across most countries in past two years. Okay, human development measures में अगर हम देखें तो एक तरीके से डिक्लाइन जो है वो देखने को मिला है लास्ट टू इयर्स के कंपैरिजन अगर करें तो। तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो किसकी वजह से हुई हैं कि प्लेनेटरी लेवल पर अगर हम देखें तो क्लाइमेट चेंज, पॉल्यूशन और बायोडाइवर्सिटी जो लॉस है उसकी वजह से ये सारे इशू देखने को मिल रहे हैं। और यहाँ पर बताया गया है कि पास्ट डेकेड में अगर हम देखें तो Nine nine of the warmest year on record, मतलब ये जो साल है वो जो गर्म साल रही है, जो वार्म ईयर रही है, उनमें से नब्बे नंबर पर आप ये बोल सकते हो कि नब्बे साल ऐसी रही है लास्ट डेकेड में, मतलब दस साल में नौ साल तो ऐसी रही हैं जब टेम्परेचर जो है वो बहुत ज़्यादा देखने को मिला है। ओके, और इस साल भी record breaking heat waves, floods, drought और other extreme form of weather events जो हैं वो देखने को मिले हैं, जिसकी वजह से वर्ल्ड लेवल पर जो लोग हैं वो काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट हुए हैं। जैसे कि आप अपने इंडिया लेवल पर ही देख लो कि हमने देखा कि हीट वेव जो है वो समर टाइम में बहुत ज़्यादा इफेक्ट हुई, बहुत ज़्यादा जो है बहुत सारा रीजन ऐसे है कि ड्रोट जो है वो फेस करना पड़ रहा है, कहीं कहीं पर फ्लड जो है वो ज़्यादा देखने को मिल रही है। पाकिस्तान जो है वो फ्लड से काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट हुआ है। इसके अलावा अगर हम बात करें, ये तो अदर इशू है ही, साथ ही साथ में जो है वो ड्रोट की वजह से जो आप मान सकते हो कि किसकी एक तरीके से जो फॉरेस्ट रीजन है वहाँ पर फायर की जो इशू है वो भी काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो गए हैं। और वो किसकी वजह से हो रहे हैं? क्योंकि क्लाइमेट चेंज हो रहा है। क्लाइमेट चेंज होने की वजह से ये सारी चीज़ें जो हैं वो इम्प्लीमेंट हो रही हैं और इसकी वजह से बहुत सारे इशू देखने को मिल रहे हैं। तो इस आर्टिकल में बताया गया है कि अगर इसी तरीके से प्रोसीजर चलता रहा तो जो एसडीजी गोल्स हमने डिसाइड किए हैं कि ट्वेंटी थर्टी तक हम उनको अचीव करेंगे, वो हम अचीव नहीं कर पाएंगे। कोप ट्वेंटी सिक्स की जो मीटिंग हुई और इसके अलावा पेरिस एग्रीमेंट जो हुआ और लास्ट ईयर जो ग्लासगो मीटिंग हुई जिसको कोप ट्वेंटी सिक्स समिट के नाम से भी जानते हैं, उसमें कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स के ऊपर डिस्कशन किया गया था कि एमिशन को हम किस तरीके से लिमिट करेंगे। साथ ही हमने पेरिस एग्रीमेंट में हमने डिसीजन लिया था कि 1.5 डिग्री सेल्सियस तक हम अर्थ के टेम्परेचर को रेगुलेट करेंगे, लेकिन जिस तरीके से एमिशन हो रहा है उस तरीके से हम इन टारगेट को कभी भी अचीव नहीं कर पाएंगे। तो बेसिक चीज़ यही है कि जो अभी नेक्स्ट मंथ जो है कोप ट्वेंटी सेवन जो मीटिंग होने वाली है उससे पहले हम एक कोशिश करें कि जो भी कोप ट्वेंटी सिक्स में हमने डिसीजन लिया, पेरिस एग्रीमेंट में जो हमने डिसीजन लिया, उनका इम्प्लीमेंटेशन होना चाहिए। तो यहाँ पर कोप ट्वेंटी सिक्स की बात की गई है कि हमारे इंडिया के जो प्राइम मिनिस्टर हैं उन्होंने life life style for environment ये अनाउंस किया था कि हमारी जो लाइफ स्टाइल है वो अब प्रेजेंट टाइम में एनवायरनमेंट के अकॉर्डिंग होनी चाहिए, कि एनवायरनमेंट को क्या सूटिंग है उसी के अकॉर्डिंग सारे प्रोसीजर जो है वो हम फॉलो करें। ओके, तो ये जो लाइफ जो प्रोसीजर हमने रखा कि लाइफ स्टाइल फॉर एनवायरनमेंट, इसमें उन्होंने बोला कि जो सिंपल लाइफ है उसमें हमें फोकस करना है। जो भी एक तरीके से हर पर्सन जो है वो अपने इंडिविजुअल लेवल पर ये फोकस करे कि किस तरीके से प्लेनेट के फेवर में हम सारा बैलेंस जो है वो बना सके। ओके, तो यहाँ पर देखो, जो इम्पोर्टेंट बातें हैं उनके बारे में बोला गया है। सबसे इम्पोर्टेंट बात तो ये है कि देखो, जो लोग हैं उनमें एक अवेयरनेस होनी चाहिए, उनको पता होना चाहिए कि उनके कौन-कौन से प्रोसीजर से जो है वो एमिशन ज़्यादा हो रहा है, जो इशू है वो ज़्यादा बढ़ रहे हैं। तो सबसे पहली बात तो अवेयरनेस के ऊपर फोकस किया जाना चाहिए। दूसरा ये है कि जो भी हम एमिशन देख रहे हैं उसमें हम देख रहे हैं कि जो रिच कंट्रीज़ हैं वहाँ से एमिशन ज़्यादा हो रहा है, वहाँ पॉपुलेशन भी कम रहती है और एमिशन हो रहा है ज़्यादा। तो जो पुअर कंट्रीज़ हैं वहाँ तो लोग कंज्यूम ही नहीं कर रहे हैं ये सारे प्रोडक्ट्स और उनको उस एमिशन की वजह से जो इशू है वो सबसे ज़्यादा फेस करने पड़ रहे हैं। तो एक तो हमें इस इशू के ऊपर फॉलो करना होगा कि जिनके द्वारा एमिशन किया जा रहा है उन्हीं के ऊपर सॉल्यूशन के ऊपर भी ज़्यादा फोकस किया जा सके। ऐसा नहीं है कि जो इक्वलिटी होनी चाहिए उसको हम यहाँ पर रेगुलर नहीं कर पा रहे हैं। ओके, साथ ही साथ में हमें जो भी हमारे प्रोडक्ट्स हैं, जिन भी प्रोसीजर को हम फॉलो करते हैं उनके ऊपर हमें कोशिश की जानी चाहिए, उनको हम इस तरीके से ट्रैक करें कि उसकी वजह से जो हमारा प्लानेट है उसको कितना इफेक्ट देखने को मिल रहा है। अगर ये सारे प्रोसीजर हमने किए, इन सभी को हमने ट्रांसफॉर्म्ड लेवल पर अप्लाई किया, तो हमारा जो प्लेनेट है उसको हम काफ़ी अच्छे लेवल तक क्या कर पाएंगे, एक तरीके से बचा पाएंगे। ओके, तो इन सारे प्रोसीजर के अलावा यहाँ पर बताया हुआ है कि जो वेल्दिएस्ट कंट्री है उनमें पॉपुलेशन जो है वो सिर्फ वन, अ, पूरे वर्ल्ड की वन परसेंट पॉपुलेशन रहती है, लेकिन सोसाइटी की अगर हम बात करें तो वो सारे के सारे जो भी रिसोर्सेज हैं उनका मैक्सिमम यूज़ करते हैं। एमिशन वहाँ पर ज़्यादा होता है, लेकिन जो पुअरेस्ट पॉपुलेशन है वो सबसे ज़्यादा इस सारे एमिशन की वजह से उनको ये फेस करना पड़ता है। तो डेवलप्ड जो वर्ल्ड है उनकी ये ड्यूटी है, उनकी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि जो भी उनके द्वारा एमिशन किया गया है उनको रेगुलेट करने की कोशिश की जाए, तभी जा कर के हम क्या कर सकते हैं, इन सारे इश्यूज को सॉल्व कर पाएंगे। यहाँ पर इंडिया के लिए बोला गया है कि इंडिया जो है इस साल जी, जी ट्वेंटी ग्रुप की लीडरशिप जो है इंडिया के पास में रहेगी नेक्स्ट वन ईयर के लिए। तो ये जो कॉप ट्वेंटी सेवन की जो मीटिंग है उसमें इन सारे पॉइंट्स को लेकर के फोकस किया जाए। साथ ही साथ में इंडिया जो है वो जी ट्वेंटी ग्रुप के ऊपर भी फोकस करे और, और भी अदर ऑर्गेनाइजेशन है वो अपने अपने लेवल पर फोकस करे, ताकि अलग-अलग तरीके से अलग-अलग स्ट्रेटजी से इन सारे प्रोसीजर को और जो एमिशन है उनको कम किया जा सके। ओके, नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है यहाँ पर अभी हमारे इंडिया के जो नेक्स्ट सीजीआई होंगे डीवाई चंद्रचूड़, उनके बारे में यहाँ पर बताया हुआ है, कुछ बेसिक बातें बताई हुई हैं जो आपको पता होनी चाहिए। तो यहाँ पर हम जो भी यहाँ देखिए इस तरीके से इंडेक्स के थ्रू जो है वो सारे कंप्लीट इस आर्टिकल को हम समझेंगे। ये हमारे इंडिया की नेक्स्ट सीजेआई होंगे 50 नंबर की। तो सबसे इम्पोर्टेंट तो बात ये है कि आपको पता होना चाहिए कि लास्ट दो जो सीजेआई हैं उनके बारे में पता होना चाहिए। तो 48 नंबर के सीजेआई थे एन वी रमन्ना और 49th नंबर के सीजेआई प्रेजेंट टाइम में है यू यू ललित। ओके, तो ये आपको पता होना चाहिए। और 50 नंबर के होंगे डी वाई चंद्रचूड़। तो इनके बारे में बेसिक बातें बताई हुई हैं कि डी वाई चंद्रचूड़ जो है इनका जो टर्म है वो काफ़ी लंबा रहेगा। और यहाँ पर बताया हुआ है कि टॉप उन जजेस की अगर हम बात करें जिन्होंने सीजेआई के रूप में भी रोल प्ले किया है और उनका टर्म जो है काफ़ी ज़्यादा रहा है, तो हमारे जो नेक्स्ट सीजेआई होंगे डी वाई चंद्रचूड़, इनके फादर हैं वा-, why we Chandrachud. इनका जो टर्म है वो सबसे ज़्यादा टाइम का रहा, 7 साल 4 महीने और 19 दिन का। ओके, तो यहाँ पर इस आर्टिकल में बताया हुआ भी है ये सारी बातें। देखो, हम्म, इनके जो फादर हैं वो 1978 में जो है वो जज बने थे, सीजेआई बने थे और 1985 में वो जो है सीजेआई की पोस्ट से रिटायर हुए थे। मतलब 7 साल तक, लगभग 7 साल से ज़्यादा टाइम तक उन्होंने सीजेआई का रोल प्ले किया। इसके बाद में जो जज थे उनका नाम है भुवनेश्वर प्रसाद, जिनका 4 साल तक की लगभग टर्म रही। नेक्स्ट है उनके बाद में यहाँ पर बताया गया है ए एन रे, ओके, अ, जिनकी 3 साल तक उनका जो है टर्म रहा। और देखो यहाँ पर जो सबसे कम जो है यहाँ पर बता रखा है कि जिनकी सबसे कम टर्म के लिए जो सीजेआई रहे तो इनका नेम है के एन सिंह। तो बहुत बार इस तरीके के क्वेश्चन पूछ ले लेते हैं, तो डायरेक्ट सबसे ज़्यादा टर्म किसकी रही और सबसे कम टर्म किसकी रही, क्योंकि प्रेजेंट टाइम में जो सीजेआई है उनकी टर्म भी काफ़ी कम है, 73 डेज़ के लिए वो सीजेआई रहे, तो इसकी वजह से और जो नेक्स्ट सीजेआई होंगे उनकी टर्म बहुत ज़्यादा रहेगी। तो दोनों ही जो डाटा है वो आपके लिए इम्पोर्टेंट हो जाते हैं। ओके, साथ ही साथ में यहाँ पर बता रखा है कि जो, अ, यंगेस्ट जजेस के रूप में सामने आए तो डी वाई चंद्रचूड़ जो हमारे ज-, सीजेआई होंगे उनके जो फादर हैं why we Chandrachud, वो 57 ईयर की एज में ही वो जो है सीजेआई बन जाते हैं, तभी तो वो 7 साल तक रह पाते हैं ना, 65 मैक्सिमम एज है। ओके, तो और अभी जो जस्टिस डी वाई चंद्रचूड़ जो है वो 62 ईयर की एज में बन जाएंगे। तो इस तरीके से इनका नेम जो है वो इन सारे इंपॉर्टेंट डाटाज में शामिल हो रहा है, जिसकी वजह से इम्पोर्टेंट हो जाता है। और, और जो, जो, जो सीजेआई कम टाइम के लिए सीजेआई बने, मतलब उनकी जो एक तरीके से आप बात करो उनका जो टर्म है, उन, उनकी जो, अ, अ, डेट ऑफ बर्थ है वो 65 ईयर जो है एज वो कंप्लीट करने वाले होंगे, तभी तो उनका टर्म जो है वो काफ़ी कम रहा। तो इनडायरेक्टली आप याद कर सकते हो कि जिनका टर्म कम रहा मतलब वो मैक्सिमम एज में सीजेआई बने थे। यहाँ पर ये बता रखा है कि, अ, मैक्सिमम अगर हम देखें तो महाराष्ट्र स्टेट से जो सीजेआई बनने की संख्या है वो 7 है। उसके बाद में कर्नाटक, उसके बाद में यूपी वेस्ट बंगाल से आते हैं सीजेआई की संख्या। यहाँ पर बता रखा है कि जो सीजेआई है उन्होंने अपनी एजुकेशन कहाँ कहाँ से कंप्लीट की है, तो मैक्सिमम ने government of law college Mumbai से की है।
ओके, और जो हमारे नेक्स्ट सीजीआई हैं वो कौन-कौन होंगे, उनके, उनके नेम भी यहाँ पर बता रखे हैं कि इनके बाद में डीवाई चंद्रचूड़ के बाद में संजीव खन्ना, फिर जो है बी, बी वी गवई, सूर्यकांत और विक्रमनाथ और बी वी नागरत्ना। ओके, तो 2017 में सबसे पहले माना जा रहा है कि हमारे इंडिया की फर्स्ट वीमेन जो सीजीआई हैं वो देखने को मिलेंगी। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, यहाँ पर इस आर्टिकल में इंपॉर्टेंट बातें बताई हुई हैं और जो हमने फ्रंट पेज पर डिस्कस किया उसको हम अच्छे से यहाँ पर एक्सप्लेन्ड वे में डिस्कस करेंगे कि इंडिया और यूएस का जो रेजोल्यूशन पास करवाने का जो प्रोसीजर था जिसको चाइना ने यहाँ पर ब्लॉक किया, ये सारा प्रोसीजर क्या रहा। तो देखो, वन टू सिक्स सेवन, बारह सौ सड़सठ नंबर की जो लिस्ट है टेररिस्ट अफिलिएटेड की, जो टेररिस्ट एक्टिविटीज़ से जो लोग हैं उन सबको इसमें एंटर करवाने की कोशिश की जाती है, जिससे एक तरीके से उनको ब्लॉक करवाया जाता है United Nation Security Council level पर। तो इसमें इंडिया और यूएस का ये, ये जॉइंटली प्रोसीजर था। यूएस ने यहाँ पर ब्लॉक किया, क्वेश्चन किया गया था अगस्त में यूएस के जो एम्बेसडर हैं उनसे, तो उन्होंने यहाँ पर आंसर दिया था कि हम ये जो स्पेसिफिक केसेज हैं इनको कुछ टाइम के लिए स्टडी करना चाहते हैं। ऐसा नहीं है कि चाइना की स्ट्रेटजी जो है वो काउंटर टेररिज्म जो कॉपरेशन है उसको हम साथ देना नहीं चाहते या टेररिज्म एक्टिविटीज़ को हम रोकना नहीं चाहते, हम रोकना चाहते हैं, लेकिन ये जो केसेज हैं इनको हम कुछ टाइम के लिए स्टडी करना चाहते हैं। ओके, तो देखो 2008 में मुंबई अटैक हुए जो 26/11 के नाम से भी जिसको जानते हैं, उसके बाद में इंडिया ने अपना जो प्रोसीजर है वो स्टार्ट कर दिया और इंडिया ने क्रॉस बॉर्डर जो टेररिज्म है उसको इंटरनेशनल लेवल पर रेगुलेट करने की कोशिश जो है वो स्टार्ट कर दी। और उसमें से ही एक तरीका है United Nation Security Council terror listing, और इसको इंडिया जो है वो रेगुलर फॉलो कर रहा है। ओके, तो यहाँ पर ये प्रोसीजर के बारे में हमने डिस्कस किया। अब ये जो कमेटी है 1267 जो कमेटी है इसके बारे में हम डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले 1999 में ये जो कमेटी है इसका फॉर्मेशन किया गया, इसको सेटअप किया गया। 2011 और 2015 में टाइम टू टाइम इसको अपडेट किया गया। इसमें क्या होता है, यूनाइटेड नेशन जो मेंबर कंट्रीज़ हैं वो यहाँ पर एक रेजोल्यूशन पास करवाने की कोशिश की जाती है, किसी भी टेररिस्ट को या टेरर ग्रुप को यहाँ पर इसमें एंटर करवाने की कोशिश की जाती है। लेकिन अगर यूनाइटेड नेशन जो मेंबर हैं उनमें से कोई भी पर्सन जो है उस रेजोल्यूशन को अपोज कर दे तो वो जो है वो पास नहीं होगा। मतलब सभी मेंबर जो हैं उसमें अगर हामी भरें अपना एक तरीके से अश्योर करें अपनी तरफ से कि हाँ पास किया जा सकता है, तभी उनको रेगुलेट, ये जो प्रोसीजर है, ये जो रेजोल्यूशन पास करवाने की कोशिश की जाती है वो रेगुलर किया जा सकता है। तो यहाँ पर चाइना जो है वो ब्लॉक कर रहा है लास्ट फोर मंथ से अगर हम इस प्रोसीजर को देखें, जिसकी वजह से ये जो भी प्रोसीजर हम इम्प्लीमेंट करने की कोशिश कर रहे हैं वो नहीं हो पा रहा है। तो इसमें क्या होता है कि नेक्स्ट सिक्स मंथ्स तक जिस पर्सन ने यहाँ पर ब्लॉक कर दिया या फिर अपनी तरफ से रोक लगा दी, तो सिक्स मंथ्स तक उसके साथ में डिस्कशन किया जाता है, क्वेश्चन पूछा जाता है कि क्यों आप जो हैं वो इसको रोक रहे हो, और अगर उनके द्वारा इनको पास कर दिया जाता है तो ये प्रोसीजर जो है वो क्लियर हो जाता है। लेकिन इस तरीके का यहाँ पर ये प्रोसीजर देखने को मिलता है कि सिक्स मंथ्स में भी ये प्रोसीजर जो है वो सॉल्व नहीं हो पाता और काफ़ी लंबे टाइम तक इस तरीके के प्रोसीजर जो है एक्सटेंड हो जाते हैं। ओके, तो जो होल्डिंग कंट्री है वो कभी-कभी तो ऐसा देखने को मिलता है कभी लंबे टाइम तक जो है इसमें अपना जो रिजल्ट है वो नहीं दे पाते हैं, जिसकी वजह से ये सारा जो इशू है वो देखने को मिलता है। तो यहाँ पर अगर हम देखें तो चाइना का जो होल्डिंग पॉलिसी है वो अभी से नहीं है, काफ़ी लंबे टाइम से चाइना इसको फॉलो कर रहा है। तो नाइनटीन नाइन्टी नाइन में, उन्नीस सौ निन्यानवे में आई सी एट वन फोर जो है, जिस प्लेन को हाईजैक किया गया और उसके बदले में कुछ टेररिस्ट को इंडिया से छुड़वाने की कोशिश की गई, जिसको इंडिया ने अरेस्ट किया था, जिसमें एक था मसूद अजहर। तो इसमें ये जो मसूद अजहर है इसके बारे में बोलते हैं कि 2001 में और फिर 26/11 जो अटैक हुआ इसमें इनका इम्पोर्टेंट रोल था, और इसके अलावा फिर यहाँ पर इसको ब्लॉक करवाने की कोशिश की गई। तो चाइना जो है उन्होंने इन प्रपोजल को एक तरीके से होल्ड पर रखा काफ़ी बार, 2009 में, 10 में, 16 में, 18 में, और फिर उसके बाद में 19 में जो है इनको मसूद अजहर की जो एक्टिविटीज़ हैं उनके बेसिस पर इनको यहाँ पर क्या कर दिया गया, ब्लॉक करवा दिया गया। इस लिस्ट में जो है वर्ल्ड लेवल की जो लिस्ट है टेररिस्ट लिस्ट, उसमें उनको इन्वॉल्व करवा दिया गया। ओके, तो इसी तरीके का प्रोसीजर जो है वो चाइना रेगुलर फॉलो करता है। होल्डिंग जो पॉलिसी है वो चाइना काफ़ी बार उन्होंने इस तरीके से फॉलो की है। ओके, तो इंडिया का ऑप्शन ये है कि 2008 में जब अटैक हुआ उसके बाद में इंडिया ने अपना इस प्रोसीजर को फॉलो किया है और इंडिया अपनी तरफ से कोशिश कर रहा है कि इन सारी एक्टिविटीज़ को हम क्या करें, रेगुलेट करें। तो दूसरा जो यहाँ पर क्या बताया जा रहा है, एक तो यहाँ पर यूनाइटेड नेशन लेवल पर रेगुलेट करने की और दूसरा फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स जो है वो भी अपने लेवल पर कोशिश कर रहा है। तो फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स की अगर हम बात करें तो एफ ए टी एफ जो है वो 1989 में जी सेवन जो ग्रुप है उन्होंने इसको एस्टेब्लिश किया गया था। और स्टार्टिंग में अगर हम डिस्के, डिस्कस करें तो मनी लॉन्ड्रिंग को रेगुलेट करने के लिए ये जो ऑर्गेनाइजेशन है वो एस्टेब्लिश हुआ था। फिर इसके बाद में 2001 में जब जिसको 9/11 अटैक के नाम से भी जानते हैं, यूएस में जो अटैक हुआ उसके बाद में इसका जो क्राइटेरिया है उसको एक्सटेंड कर दिया गया और इसमें टेररिज्म जो फाइनेंसिंग है उसको भी इन्वॉल्व कर दिया गया। सन 2000 से एफ ए टी एफ जो है वो दो लिस्ट मेंटेन कर रहा है, ब्लैक लिस्ट और ग्रे लिस्ट। इन्हीं लिस्ट के बेसिस पर जो प्रेजेंट टाइम में पाकिस्तान जो है उसको ग्रे लिस्ट में रेगुलर किया हुआ है, क्योंकि वहाँ पर टेररिज्म को लेकर के जो एक्टिविटीज़ है वो रेगुलर बनी हुई है।
नेक्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, यहाँ देखिए पेज नंबर टेन पर, और यहाँ पर यूनाइटेड नेशन के जो चीफ हैं वो हमारे इंडिया की विजिट पर, उन्होंने बोला है कि जो भी हेट स्पीच है उनको हम कंडेम करें और स्पेसिफिक उन्होंने इंडिया को लेकर के बोला कि इंडिया की यूनिकनेस ही ये है कि यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा डाइवर्सिटी है। इस डाइवर्सिटी को अगर हमें रेगुलेट करना है तो जो हेट स्पीच है उनको प्रमोट होने से हमें रोकना होगा। ओके, नेक्स्ट है हमारे जो प्राइम मिनिस्टर हैं उन्होंने कुछ इंपॉर्टेंट बात बोली है। उन्होंने बोला है कि जो स्पेस स्पेस टेक जो है उसमें ज़्यादा से ज़्यादा जो है वो हम सेल्फ रिलायंट बने, ज़्यादा से ज़्यादा टेक्नोलॉजी को हम इस तरीके से यूज़ करें कि हमारी जो कोशिश है वो हर एरिया में अपने लेवल पर हम जो है इंडिजिनस लेवल पर सारे के सारे टेक्नोलॉजी को रेगुलेट कर पाएँ। देखो कुछ टाइम पहले हमने देखा कि जो रशिया है उन्होंने यूक्रेन के कुछ पार्ट को, फोर रीजन को अपने अंडर कर लिया और यहाँ पर अब रशिया जो है उन रीजन पर अपने जो लॉज हैं, तो सबसे पहले जो मार्शल लॉ जो है उन्होंने यहाँ पर जो है वो इम्प्लीमेंट करने का प्रोसीजर स्टार्ट कर दिया है कि इनके जो लॉ हैं वो यहाँ पर इम्प्लीमेंट होंगे। ओके, बिजनेस पेज पर इंपॉर्टेंट न्यूज़ ये है कि हम काफ़ी लंबे टाइम से देख रहे थे जी सेवन ग्रुप जो है वो ये कोशिश कर रहा है कि रशिया के जो भी क्रूड ऑयल है उनको रेगुलेट करने की कोशिश की जाए और उनकी जो प्राइस है वो डिसाइड की जाए। तो इसको लेकर के इंडिया से भी क्वेश्चन किया गया। इंडिया ने बोला था कि हम अपने लेवल पर रेगुलेट करेंगे, लेकिन अब इंडिया ने क्लियर किया है कि इंडिया जो है वो इस रशिया ऑयल की प्राइस कैप जो है इसको एक तरीके से इवेल्युएट करेगा और अगर लगता है तो इसको हम क्या करेंगे, इसको हम भी इम्प्लीमेंट करने की कोशिश कर सकते हैं। लेकिन पहले इंडिया जो है वो इस प्राइस कैप को एक तरीके से एग्जामिन करने की कोशिश करेगा। तो ये आज का हमारा the Hindu newspaper का डिस्कशन था। अगर आप यहाँ तक आए हैं, वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। ओके, थैंक यू. देखो यहाँ पर ये प्राइस कैप जो है ना, ये अभी हमने डिस्कस किया, इसको रेगुलेट क्यों किया जाएगा? क्योंकि जैसे जैसे प्राइसेस जो हैं क्रूड ऑयल का जो प्रोडक्शन है उसमें कमी देखने की वजह से जो प्राइस है वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ हो रहे हैं। तो इस तरीके से रशिया को सपोर्ट ना मिले, मनी जो है वो ट्रांसफ़र ना हो रशिया में, उन सभी को काउंटर करने के लिए हम क्या करें कि जो प्राइस कैप है क्रूड ऑयल के वो एक तरीके से लेवल डिसाइड किया जाए और उसी के ऊपर ख़रीदा जाए। तो जब रशिया अगर इनके ऊपर बात नहीं मानेगा तो रशिया से क्रूड ऑयल नहीं खरीदा जाएगा और मनी की जो सप्लाई है वो रशिया में नहीं होगी। तो एक तरीके से रेगुलेट करने की, ये वॉर जो है इसको रेगुलेट करने की कोशिश की जा रही है अदर कंट्रीज़ के द्वारा। Okay, thank you.